प्रश्र्ण एस्ट प्रकार कसा धर्मपुत्र बनाउने काम पनी परमिश्र्कों शित्यकों अनुगरा को कार्ज़ हो एस द्वारा हामी वहां लेकोई भाई विशेश अधिकार रह अफसर साथ वहां को च्वरा च्वरी हुन्छाँ अनि जबा हामी पहलो ही हन्ना अच एसको तिनको एकमा पड़ चाँ इसे लेके कुछथा घराद पिताल हामी लाय कस्तोग किसम लए प्रेम गणा भाई कुछथा कि हमी परमिशर का संतान बनी काले का हरू हूँ, रख साचे हूँ, पनी इसे कारण लेता संसार ले हमी लाई चिन देना, किने मने तेसले वहां लाई चिनेना फिर यहन ना रची सुस्मचाद इसको एक दाइक बारा पतमा हमी इसे रिपार्ट पार्च हूँ तरह जतीले वहां लाई गरहन गरे रवाको नाव माती विश्वास गरे वहां ले तिने हरलाई परमिशर का संतान हुने अधिकार दिन भया रोवी का पत्र आट को सत्रमा इसे रिपार्ट लेखी काचा खृष्मा विश्वास द्वारा हमी परमिशर का धर्मपुत्र अतवा संतान मन्छों योचे हमरो मुक्ती को एक खंड हो पहले हमी पाप र सैतान का दास थियों हमी परमिशर को परिवार मा थिये नो परमिशर सबय मानिशर का सिष्टी करता ता हुनूंच तर वहां सबय मानिश का पिता हुनूंच वहां खृष्मा विश्वास गर्णे अरुका मात्र पिता हुनूंच हमी ले विश्वास द्वारा खृष्मको धर्मिकता पाई पची मात्रा पर मिश्य ले हामिलाई वहाको परिवार मा गरहन गर्ण होने छा कुने धर्मपुत्र ले तेसलाई धर्मपुत्र बनावने तेसका पिता को पुरा अधिकार पाउँ छा त्यो प्राकृतिक रितिले सरेर अनुसार पुत्र नभाहेता पनी त्यो नियाम अनुसार पुरही पुत्र हुन्छा त्यसे रने हामी हरू पनी जो स्वभाव अनुसार पापी हरू थियों अब क्रिश्द्वारा आत्मिकी रितिले परमिशर का साचा संतान बनेका हुन छों। रामी स्वर्गमा हामरो पुरा अधिकार पाउने छों। आमी रोमिको आठको पंद्र तेकी सत्रमा एसरी पढ़ छों। किना भने फेरी डर्मा पर्ण लाए दास्तो का आत्मा तिमिहर ले पाये का छों। तरा तिमिहर ले धर्म पुत्र हुने आत्मा पाये का छों। इसेले जबा हामी परमिशर लाए अब्बा पिता भने पुकार छों। त्यों चेहीं हामी परमिशर का संतान हो वनी पवित्रा आत्मले आमरा आत्म संगा गवाई दिनु भैको हो। रा संतान हो वनेता उत्रा धिकारी पनी हो। पर मिश्र का उत्र दिकारी रा क्रिस संगा शांचे उत्र दिकारी, वहा संगा दुखा भोक्षा वनेता, आमी वहा संगा महिमेत पनी उने छों। फेरी आमी गलातिको चार को तीन पत देखी साथ पत इसरी लेहे गजा हामी पनी इसरी ने बालक चाउंजल संसार का दैवी सक्ति और को दासत मुनी थियों तरह समाई का पुणता मा परमिशले आपना पुत्र लाई पठाउनु भयो वाय आउटी इस्तरी बाट जन्मन भयो तथा ब्यवस्ता को अदिनमा जन्मनु भयो ब्यवस्ता को अदिनमा राने हरलाई मलती रडा चुटाउन लाई महां पठाईनु भयो ताके हामी पुत्र को पुरा हक प्राप्त गणा सकौँ तीमेरो पुत्र भयका हुनाले परमिशले आपना पुत्र को आत्मा आमरो हिर् जसले यह अब्बा पिता भनेरा पुकार नो हुँचा इसे कारण परमिश्वदारा तीमी अब उप्रांता दास होई नौ तरा पुत्र हो रा पुत्र हो भनेता पुत्रा थिकारी पनी हो फेरी एपेश्य के एकद्याय को चार पांच मा आमेशर रिपोर्च होँँचा वहांको साम्मुने पवित्रारा निश्कन का हो भनेरा संसार को उत्पती भन्दा अगे बाटे वहांले हामिलाई चुन्द भायो वहांको इच्छा को लच्च अनुसार क्रिश इसु द्वारा प्रेम्मा वहले हामिलाई अपना संतान होना लाई अगी बाटे निवक्ती गर्णु भाय को थियो परमिश्र को धर्म पुत्रा वा संतान होनु चाहीं हमरो उधार को योटा मुख्या आसिसो तेसको अर्थ यो हो कि परमिश्र को स्वभावर गोन हरू पवित्रा आत्म द्वारा हामिमा पस्चनु तेसको अर्थ यो पनी हो कि हामि परमिश्र को गनिष्टा संगतिमा हुँचाहू जस्तो कुने उटा बालक आफने संसारिक पिता को संगतिमा रहांचा तरा धर्मपुत्र भायरा आमिले पुत्र जस्तेई गरी ब्यबाहर गवर्णु पर्षा पर्मिशर को धर्मपुत्र वा संतान हुनु योटा ठुलो हाकर आनंद को कुरा हुन्छा तरा सा साथै ते योटा ठुलो जिम्मुवारी पनी हो धर्मपुत्र बनावने को क्य हो धर्मपुत्र बनावने कामपनी पर्मिशर को शित्तेई को अनुगरा को कार्जे हो आज तप्पाईर मा जसले इशुक किसलाई विश्वास गरे कचाँ, महालाई गरन गरे कचाँ हामी लाई पर मेश्वले आफना संतान हुने अधिकार दिनो भाईक चाँ अब हामी पर मेश्वले और शिष्टी करता को रुपमा मत्राई नभाईर और पिता को रुपमा पनी हामी पुकारन सक्चाँ आबबा भने रा तिसले परकारले आज हामी धर्मपुत्रा बनाऊनों हने को के हो तिसको अर्था हामी ले बुझना शाक्य काचाँ जब हामी धर्मपुत्रा बनाएन चाँ प्रभु इश्वकिस्मा पर मेश्वर को सित्ते को अनुगरा द्वारा अने या भने कचा तै अनुसार को जीवन पनी हामी ले जीवन पर्चा भन्दा हामी प्रभु इश्वक्रिस जस्ते हुन पर्चा इस सुख्री जस्ते जिवन परचा, वाहा को चरीत्र यवडा परमिश्वर का संतान भैको नातोले हमरो जिवन मा पनी देखिनू परचा अनि यो कुरा चैं हमरो लागी ठुलो यवटा जिम्मवारी पनी हो हमी जिम्मवारी होनु परचा के परमिश्वर मा हमी धर्मपुत्र बनाईये काचा और हमी परमिश्वर को पत्र धिकारी पनी हो और हमी परमिश्वर का राज्य का हाकवाला पनी हो तेसे कारण आमरो जीवन चरीत्र, आमरो श्वाभाव, आमरो चाल चलन, आमरो कस्तो होनु परछा मन्ने कुराले आमिलाई ठुलो जयताउनी को रुपमा दी राखे को आमी पाउँ छाँ अनि यो जिम्मवारी तप्पाई रमेले उठाउनु परछा कि धर्मपुत्रा आमी परमेश्वर का संतान हो भनेरा योड़ा धाक लगायर मत्रे पुखदेना तरह इसको जिम्मवारी के हो अनि इसलाई पिनी आमी बहन गौण पाणे होनु छा परमेश्वर ले आमी सब जानलाई आशिस गौण भाईकोस आमिन